तो दोस्तों हमें अक्सरी विंडो पे इस तरह का मैसिज मिल जाता है ठीक है जब हम कम्ब्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो इस तरह का मैसिज मिल जाता है तो इसका सिल्यूशन क्या है हम इस मैसिज को कैसे रिमूव कर जखते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू कर लेते हैं उससे पहले आप से हमेशा की तरह चोटी सी रिक्वेस्ट अगर आपने मेरा चैनल आसिफ टैक अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो रेट बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन को प्रेस करना बिल्कुल मत बुलिएगा तो चीके दोस्तो अब मैं चलता हूँ इस स्क्रीन शोट पे तो ये सिस्टम पे इश्व आया हुआ था तो जिसके बारे पर मैं आपको बताने वालों कि इसको कैसे सोल्व किया जा सकता है तो फ्रेट्स यहां पे इस प्रोब्लम का जो सिल्यूशन है वो मैक्सिमूम एक ही होता है कि आपकी जो विंडू होती है वो क्रप्ट हो जाती है means कि बहुत सी फाइलें करप्ट हो जाती है और जो कम्पूटर होता है उन फाइल्स को अकसेस करने में बिल्कुल ही नाकाम रहता है means कि वो आपके कम्पूटर को रन ही नहीं कर पाता है तो इसका जो सही सिल्यूशन है और अगर आपको यही मैसिज आ रहा है जिसके वज़ा से जो system होता है वो विंडो को access नहीं कर पाता है और बिल्कुल रुख जाता है तो ऐसे पर आपको विंडो इंस्टाल करनी परेगी तो दोस्तों अगर आप विंडो इंस्टाल करना चाहते हैं तो description में आपको सबसे ऊपर link मिल जाएगा उसमें मैंने proper method बताया कि विंडो को आप कैसे इंस्टाल कर सकते हैं तो बिल्कुल easy method के साथ आप विंडो इंस्टाल कर सकते हैं तो चलिए अगर आपको भी यह message आ रहा है तो आप बेहतर है यही है कि आप विंडो कैसे इंस्टाल करते हैं उसका link का description में मिल जाएगा सबसे उपर उस पर क्लिक कर और बिल्कुल इजी मैटट के साथ विंडो इंस्टाल कर लें आदा घंटा भी जो है वो नहीं लगेगा आपका तो और विंडो जो है आपकी इस्टाल हो जाएगी तो चलिए दोस्तों यहां पर वीडियो खत्म करते हैं वीडियो अच्छी लेगी तो चैनल को करना वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत बूलिएगा नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं तब तक लिए अपना ख्यार रखिएगा अलाफेज